नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, एचएसएससी की सीईटी भर्तियों को लेकर सीएम साहब ने क्या कहा है, कल भी हमने वीडियो डाला था। और क्या बड़ी खबर है, आखिरकार भर्ती कौन सी रद्द हुई है, इसके बारे में सीएम साहब ने क्या कहा है और ये भर्ती क्यों रद्द हुई है। इसके अलावा साथियों, बीस हज़ार नए पदों पर भर्तियों की घोषणा हुई है, वो भी आपको दिखाएंगे, विस्तार से खबर देख लेते हैं। उससे पहले अगर आपको लगता है कि आपका विश्वसनीय चैनल आप तक सही खबर पहुंचाता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये देखिए साथियों, पूरे कोर्ट तसल्ली करने के बाद उसमें लगे महीना, दो महीना, तीन महीना। अल्टीमेटली सरकार के इश्यू को हमेशा ठीक माना है। और साथियों, इसमें और भी कई बातें हुई हैं, लेकिन भर्तियों से रिलेटेड बातें हुई हैं कि कोर्ट स्टे दे देता है और युवा अपने हिसाब से जो भी युवा है जिसको अच्छा लगता है। और साथियों, ये युवा का अधिकार भी है कोर्ट जाना, वो एक अलग विषय है। कल इसमें सीएम साहब ने जो जो बातें कही थी वो बातें आपको हमने लाइव सुनवा दी थी साथियों, वीडियो अपलोड करके। कुछ साथी बोल रहे थे कि ओल्ड वीडियो है, तो ये देख सकते हैं तेईस नवंबर की ये जानकारी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस कल की गई थी जिसका वीडियो आप तक पहुंचाया गया था। उसमें ग्रुप डी रिजल्ट के बारे में भी सात दिन का समय दिया गया है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि सात दिन में ग्रुप डी भर्ती का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अब साथियों, आपको पता है एचपीएससी ने वेटनरी सर्जन की परीक्षा रद्द की थी। आपको बीस हजार नए पदों पर भर्तियों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये देख लीजिए सीएम साहब ने इसके बारे में क्या कहा है कि अभी हमने वेटनरी सर्जन की परीक्षा रद्द की, जब हमको लगा कि हाँ इसमें कोई ना कोई गड़बड़ी है, गड़बड़ करने में तो नीचे लोग बैठे ही हैं, हम छानबीन करते हैं, छानबीन में यह पता लगा, जो शिकायत हमारे पास आई या जो रिपोर्ट्स आई उसमें पता लगा कि साथियों जो बीस पच्चीस लोग हैं वो एक ही जगह उनका फ़ोन बंद होता है और दस बारह घंटे बाद वहीं से ओपन होता है। तो उसमें लगा कि ये कुछ ना कुछ गलत कर रहे थे, यानी कि उसमें गड़बड़ी पाई गई, जिस कारण से उन्होंने ये परीक्षा है वो कैंसिल कर दी, क्योंकि हमें तो मेरिट पर लोग चाहिए, यानी कि मेरिट आधार पर ही हम भर्ती करने के लिए तत्पर है, इसलिए ये भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई। तो साथियों, जो बार-बार सवाल उठ रहे थे कि आखिरकार वेटनरी सर्जन की भर्ती रद्द क्यों हुई, तो उसके पीछे का कारण आज सीएम साहब ने बता दिया। अब साथियों एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही जवाबदेह होगा, पंद्रह दिन में कानून आएगा। जो फेक वीडियो वायरल किए जाते हैं साथियों, एआई के माध्यम से वीडियो बनाकर जो वायरल किए जाते हैं, उसके ऊपर सरकार सख्त हो गई है, इसलिए आप भी बचकर रहना, ऐसा कोई गलत कार्य ना करें जिससे आप भी फंस सकते हैं। क्योंकि अगर आप वो वीडियो अपलोड करते हैं तो उसमें आपकी भी जवाबदेही होगी। जब आपको कन्फर्म ही नहीं है तो आप वो वीडियो अपलोड क्यों कर रहे हैं? इसलिए आजकल जो एआई का ये जो फ्रॉड चल रहा है या जो फेक सिस्टम चल रहा है, इसमें साथियों आप भी ऐसा कोई भी गलत कदम ना उठाएं, तो बच के रहें। अब मुख्य मुद्दे पर आते हैं साथियों, बीस हज़ार नए पदों की। ये देखिए, शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर जी ने कहा है कि सरकारी स्कूलों में टीचरों की कमी जल्द दूर किया जाएगा। प्रदेश में बीस हज़ार नए टीचरों की भर्ती जल्द की जाएगी। नए स्तर में चार हज़ार प्ले स्कूल खोले जाएंगे, चार हज़ार प्ले स्कूल भी खोले जाएंगे। और साथियों बीस हज़ार नए टीचरों की भर्ती की घोषणा की गई है, जिसमें हो सकता है चौहत्तर सौ पदों के ऊपर तो जो भर्ती चल रही है चौहत्तर सौ इकहत्तर पदों पर, इसका भी इसमें जिक्र किया गया हो। और साथियों बाकी कुछ हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत भी होने हैं और बताया जा रहा है कि टीजीटी पीजीटी की जो भर्तियां हैं वो भी और आ सकती हैं। यानी कि टीजीटी की नई भर्ती की भी उम्मीद युवाओं को लगातार बनी हुई है कि एसटेट के एग्जाम के बाद नई भर्ती आ सकती है, तो उसकी भी संभावनाएं लगाई जा रही हैं। और जिस हिसाब से बार बार बीस हज़ार टीचर्स भर्ती की घोषणा की जा रही है तो उससे उम्मीद और ज़्यादा बढ़ती है। इसलिए सभी युवा अपनी तैयारी जारी रखें और जो भी भर्तियों से रिलेटेड अपडेट होगा वो आप तक पहुंचा दिया जाएगा। ऐसे ही अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।